साथियों, 21 सदी में भारत आज जिस उंचाई पर है, वहां से अब उसे निरंतर आगे ही जाना है। पिछले वर्ष भारत ने करीब 84 बिलियन डॉलर का रिकॉर्ड फोरेन डारेक्ट इंवेस्टमेंट हासिल किया था। और आप भी जानते हैं कि नतीजे तब आ रहे हैं जब दुनिया कोवीर वैस्विक महामारी के असर और युद्ध की परिस्थितियों से पूरी दुनिया जूज रही है। हर तरफ अनिस्थित्य का माहोल है। भारत में भी युद्ध और महामारी से बनी स्थित्यों का विप्रित प्रभाव पड़ा ही है। बावजोदिस के आज पूरी दुनिया भारत की तरफ बहुत उमीद भरी नजरों से देख रही है। यह दौर इकोनाबिक अनसर्टेनिटी का है। लेकिन तमाम देश एक बात को लेकर आस्वस्त है कि भारतिय अर्थववस्ता के फंडामेंटरल्स मजबूत है। आज के इस फ्रेग्मेंटेड दौर में भारत दुनिया के साथ जुड़कर और दुनिया के लिए काम करने पर जोड़ दे रहा है। इस दौर में सप्लाइचेंज को ठब पड़ते देखा है। लेकिन इसी दौर में भारत हर जरुरत मन को मेडिसीन और वैक्सिन सप्लाइच करने का भरोसा दे रहा है। ये मार्केट फ्लक्सियेशन का दौर है। लेकिन एक सो तीस करोड भारतियों की आकांशाएं हमारे गरुलू बाजार की मजबूती की गारंटी दे रही है। और सबसे एहम बात ये बले ही ग्लोबल क्राइसिस का दौर है। लेकिन दुनिया भर के एक्सपर्ट्स, विशलेशक और अर्थिववस्ता के जानकार भारत को ब्राइट स्पोर्ट बता रहे हैं। और हम अपने फंडमेंटल्स पर लगातार काम कर रहे हैं। ताकि भारत की अर्थिववस्ता दीनों दीन और मजबूत हो। पिछले कुछ महनों में भारत ने जितने फ्री ट्रेड डिल्स किये हैं। उससे दुनिया को हमारी तैयारियों की जलत मिल चुकी है। दिए।